Hello guys, welcome to my channel. I am Shashank Tiwari and this is my another video. So guys, आज के इस वीडियो का टॉपिक है how to upload video as a premiere. Yes दोस्तों दोस्तों हाल ही में ही मैंने अपने चैनल पे एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने आपको तीन premiere के अपडेट बताए थे। तो दोस्तों मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको ये भी बता दूं कि आप अपने वीडियो को premiere कैसे अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारे यूट्यूब अपलोड पे एक फ़ीचर हम लोग को मिलता है जहाँ पे हम लोग अपने वीडियो को एज अ premiere सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों उसको कैसे अपलोड किया जाता है वो मैं आज की इस वीडियो में आपको फुल ट्यूटोरियल बताऊंगा। और दोस्तों ये जो premiere है, पहले मैं आपको बता देता हूँ शॉर्ट में ये होता क्या है। दोस्तों ये एक ऐसी फैसिलिटी है जिसकी हेल्प से हम लोग अपनी किसी भी वीडियो को पहले ही अपलोड कर सकते हैं और एक जो शेड्यूल वाला टाइम सेट होता है वो उसी टाइम पे वीडियो हम लोग के चैनल पे आता है, बट उससे पहले उस वीडियो पे हम लोग लाइव चैट कर सकते हैं और वहाँ पे सुपर स्टिकर और सुपर चैट दे सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक तरह से ये प्री रिकॉर्डेड लाइव सेशन की तरह होता है कि हम लोग अपने किसी भी वीडियो को एक तरह से लाइव कर दें और वो वीडियो एक टाइम पे आएगा और जब तक वो वीडियो आता है उससे पहले कोई भी व्यूअर आपका वहाँ पे लाइव चैट कर सकता है। तो दोस्तों ये बहुत ही कमाल का फीचर है। तो आप अपने चैनल पे इसको कैसे अप्लाई कर सकते हो, कैसे आप वीडियो को अपलोड कर सकते हो एज अ premiere, वो मैं आपको बताऊंगा आज के इस वीडियो में। तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल है, वीडियो को स्किप मत करना and without wasting any time video को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel and also hit the bell icon. So let get started.
तो दोस्तों हम लोग आ गए अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने वीडियो को एज अ premiere कैसे अपलोड कर सकते हो। तो दोस्तों उसके लिए आपको आना पड़ेगा अपने यूट्यूब चैनल पे, जहां पे आपको अपलोड वीडियो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको अपना वीडियो सेलेक्ट कर लेना है। तो जल्दी से दोस्तों मैं एक ट्यूटोरियल के लिए एक वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसको मैं एज अ premiere अपलोड करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने वीडियो सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे अब आपके सामने टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन सब कुछ फिल करने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे दोस्तों जल्दी से मैं टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन सब कुछ टाइप कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये जो बाय डिफ़ॉल्ट है, पहले मैं इसको हटा देता हूँ और यहाँ पे एक थंबनेल सेलेक्ट करना है। तो आपका जो भी थंबनेल हो अपने premiere वीडियो का वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं अपने वीडियो का थंबनेल लगा लिया हूँ। अब यहाँ पे हम लोग सीधे जो डिस्क्रिप्शन लिखे हैं वो मैं पेस्ट कर लूँगा। आप भी डिस्क्रिप्शन बहुत ही अच्छे से लिखिए। उसके बाद आपको अपने टाइटल पे ध्यान देना है। जब टाइटल आपका कंप्लीट हो जाए तो आपको दोस्तों आगे के फर्दर डिटेल्स भरने हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक बार अपने टाइटल को चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं जल्दी से अपने टाइटल को सही तरीके से लिख लेता हूँ। अब दोस्तों इसके बाद हम लोग को जब टाइटल डिस्क्रिप्शन हो जाए तो थंबनेल भी जब कंप्लीट है तो आपको टैग्स लगाने होते हैं। तो अभी मैं आगे वो सारी चीज़ आपको बताता हूँ। तो इसके बाद यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आता है प्लेलिस्ट का। अगर आपकी वीडियो किसी प्लेलिस्ट से रिलेट करती है तो वो प्लेलिस्ट आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सिंपली डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों उसके बाद आपको पूछता है मेड फॉर किड है कि नहीं, तो वो आप अपने वीडियो के अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। जब आप शो मोर पे क्लिक करेंगे तो आपको टैग्स डालने के भी ऑप्शन आएंगे। तो दोस्तों जब हम लोग शो मोर पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे पहले पेड प्रमोशन पूछता है और यहाँ पे टैग्स है और वीडियो लैंग्वेज है। तो दोस्तों टैग्स अभी मैं नहीं डाल रहा हूँ, वो आप अपने अकॉर्डिंग डाल लेना। और यहाँ पे आपको रिकॉर्डिंग डेट पूछता है कि ये वीडियो कब का रिकॉर्ड हुआ है, तो वो डेट आपको फिलअप कर देनी है। और यहाँ पे जो भी आपको सेटिंग्स और करनी हो, जब ये सारी चीज़ हो जाए डिटेल्स तो आपको नेक्स्ट करना है। तो यह आएगा मोनेटाइजेशन वाला सेक्शन। तो यहाँ पे अगर आपको इस वीडियो को मोनेटाइज करना है तो आपको सिंपली मोनेटाइजेशन को ऑन करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों अगर आपका वीडियो आठ मिनट से कम का है तो ये और कुछ भी नहीं पूछता है। अगर आठ मिनट से ज़्यादा का होता है तब आपके पास और ऑप्शन आते हैं। उसके बाद ये है दोस्तों ऐड सूटेबिलिटी का ऑप्शन, जहाँ पे हम लोग को अपने वीडियो की रेटिंग देनी पड़ती है। तो यहाँ पे मेरा वीडियो सही है तो मैंने सारे नन ऑफ अबव कर दिया, तो मेरे वीडियो सही है, सब में ग्रीन टिक है। तो उसके बाद हम लोग की जब रेटिंग सबमिट हो जाए तो हम लोग को सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा वीडियो एलिमेंट का। तो दोस्तों यहाँ पे भी वीडियो एलिमेंट वाला पोर्शन मैं स्किप कर देता हूँ क्योंकि हमारा मेन मोटिव है premiere कैसे करते हैं। तो यहाँ पे ये वीडियो एलिमेंट वाला पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। जब हम लोग नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे चेक्स वाला ऑप्शन है, जहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है मेरे वीडियो में। उसके बाद दोस्तों जब हम लोग नेक्स्ट करते हैं तो ये हैं सारे विजिबिलिटीज़ के ऑप्शन, जहाँ पे प्राइवेट, पब्लिक, unlisted सब कुछ है। तो यहाँ पे हम लोग को premiere करना है। तो दोस्तों दो तरीके से यहाँ premiere दिखा रहा है। एक है पब्लिक वाला premiere, जहाँ पे आपको जो premiere है वो तुरंत इंस्टेंट premiere हो जाएगा, जहाँ पे आपके व्यूअर्स एक ही टाइम पे आपका premiere वीडियो देख पाएंगे। बट यहाँ पे हम लोग को जो मेन premiere बताना है वो है शेड्यूल वाला। तो यहाँ पे दोस्तों आपको शेड्यूल पे क्लिक करना है। जब आप शेड्यूल वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएगा डेट एंड टाइम सेलेक्ट करने का। तो आपको यहाँ पे डेट और टाइम सेलेक्ट कर लेना है कि कब आपका वीडियो पब्लिश होगा और कितने बजे आएगा। तो यहाँ पे जब मैंने इस वीडियो को शेड्यूल किया है तो लिख के आ रहा है video will be private before publishing. But जैसे ही मैं set as premiere करूँगा तो यहाँ पे लिख के आएगा a public watch page will be created, it will show a countdown to this date. मतलब अब ये video as a premiere set हो गया है और इसका एक पब्लिक वॉच पेज क्रिएट हो जाएगा आपके चैनल पे, और ये वीडियो तभी आएगा जब जो डेट आपने डाली है। तो दोस्तों यहाँ पे जो सेटअप premiere है वहाँ पे हम लोग को दो और ऑप्शन मिलते हैं जो मैंने आपको अपडेट बताया था, एक सेलेक्ट ट्रेलर का और select where to redirect viewer. मतलब आप इस premiere के बाद किसी और premiere या किसी और वीडियो पे भी आप अपने व्यूअर्स को रीडायरेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे ये सब मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, मेन हमारा फोकस है premiere वीडियो अपलोड करना। तो यहाँ पे मैंने एज अ premiere इसको शेड्यूल कर दिया है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ भी नहीं करना रहता, आपको सिंपली बस एक टिक करना रहता है जिसके हेल्प से आपका जो वीडियो है वो premiere सेट हो जाता है। तो अब मैं आपको ट्यूटोरियल भी दिखा देता हूँ कि कैसे ये सब कुछ व्यूअर्स को दिखेगा। तो यहाँ पे दोस्तों जैसे ही आपने सब कुछ कर दिया तो ये आपको लिंक देगा, तो आपको इसको क्लोज़ कर देना है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों हमारा वीडियो की विजिबिलिटी premiere है। तो यहाँ पे मैं आपको एक बार जूम करके दिखा देता हूँ। This video is scheduled to go public for its premiere, मतलब ये जो वीडियो है ये premiere है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ कि अब व्यूअर्स को ये पब्लिक वॉच पेज कैसा दिखेगा। तो यहाँ पे ये है दोस्तों पब्लिक के लिए वॉच पेज। हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको ये एज अ premiere करके एक वॉच पेज ही दिखेगा जिस पे वो क्लिक करेंगे तो वो वीडियो तो नहीं देख सकते हैं, पर यहाँ पे उनको ऐसा कुछ ऑप्शन मिलेगा जहाँ पे लिख के आएगा मई एट दस बजे, मतलब यहाँ पे ये premiere टेन आवर्स में आएगा। और यहाँ पे अगर हम लोग चाहें तो सेट रिमाइंडर पे क्लिक करके एक नोटिफिकेशन क्रिएट कर सकते हैं। इसी के साथ साथ दोस्तों premiere का ये फ़ायदा है कि यहाँ पे आपके व्यूअर्स आपके वीडियो को पहले ही लाइक कर सकते हैं और साइड में आप लोग देख सकते हो यहाँ पे लाइव चैट कर सकते हैं, आपको सुपर स्टिकर सुपर चैट सब कुछ दे सकते हैं। तो एक तरीके का ये प्री रिकॉर्डेड लाइव सेशन है, मतलब कि आपको लाइव भी नहीं आना है और आपका जो वीडियो है वो लाइव की तरह जाएगा और यहाँ पे आपके व्यूअर्स आपको सुपर स्टिकर सुपर चैट सब कुछ दे सकते हैं। तो यही चीज़ मैं आपको एक बार स्मार्टफोन में भी दिखा देता हूँ कि जो आपके व्यूअर्स मोबाइल यूज़ करते हैं उनको कुछ इस तरीके से दिखेगा आपका premiere वीडियो, जहाँ पे सेम चीज़ लिख के आएगा कि ये वीडियो दस घंटे के बाद लाइव होगी। और यहाँ पे आप देख सकते हो सेट रिमाइंडर वाला ऑप्शन इनको भी मिलता है। तो मोबाइल यूज़र भी बहुत ही ईजिली रिमाइंडर सेट कर सकते हैं जो मैंने सेट कर दिया है, और ये भी लाइक they सकते हैं आपके वीडियो को। और आपको सामने लाइव चैट का ऑप्शन दिख रहा होगा जहाँ पे वो भी डायरेक्ट अभी लाइव कर सकते हैं और इस टाइम पे वो भी सुपर चैट और सुपर स्टिकर आपको दे पाएंगे। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। Hope you like this video, please like and subscribe my channel. Thanks.